Welcome back to my video. मेरा नाम है अनुज तंवर और आप हो इस टाइम poke king के चैनल में। इस वीडियो में मैं आपको आ, वो जो मेरी पहली वीडियो थी ये उसका पार्ट टू है तो मैं इसमें आपको पूरा का पूरा अपना logo बताने वाला हूँ कि मैं क्या करने वाला हूँ। तो पहले तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि मैं करने वाला हूँ जो वो मॉर्नर का logo है ना, जो उसका जो वो खड़े होने का स्टाइल है, मैं उस स्टाइल को अपने उसमें यूज़ करता हूँ। और जो हेयर स्टाइल है बिल्कुल ऋषभ सर के जैसा, बिल्कुल भी चेंज नहीं होएगा हेयर स्टाइल में तो। और खड़े होने का स्टाइल भी पूरा मोनर के जैसा होएगा। और और जो चेहरा होएगा वो मैं अपनी फ़ोटो यूज़ करूँगा। मेरे पास थ्री स्टाइल फ़ोटो है मेरी, तो उसे मैं यूज़ करूँगा। और फिर जो आई बी एस पेंट हमें हमारी वीडियो प्रोवाइड कराता है कि कैसे हमने हमारा वो बना, तो फिर जो देखो जैसे कि ये हमें प्रोवाइड कराता है इस टाइप की कोई वीडियो कि जैसे हम कैसे बनाते हैं, तो इस टाइप की मैं वीडियो चला दूँगा अभी, क्योंकि मैं अभी बनाने वाला हूँ तो बीच बीच में मैं बोलने नहीं वाला, क्योंकि फिर बहुत ज़्यादा सिर में दर्द हो जाएगा। तो अभी बीच में वीडियो चलने वाली है, तो आप देख लेना अब आगे। तो गाइस एक घंटे की मेहनत के बाद मैंने ये स्ट्रक्चर बनाया है। इस स्ट्रक्चर के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। जो इसकी बॉडी है, जो हाथ फोल्ड करके खड़ा है, वो मैंने कॉपी करी है मोनर से। और जो वो बाल है वो मैंने कॉपी करे है Bhai log ka adda से। और जो वो फेस का स्ट्रक्चर है वो मेरे ही फेस का स्ट्रक्चर है, लेकिन यहाँ पे गड़बड़ हो गई है। जो बॉडी का साइज़ है और जो फेस का साइज़ है एंड हेयर का साइज़ जो है वो काफ़ी ज़्यादा ऊपर नीचे मोटे छोड़े मोटे हो चुके हैं। तो अब मैं उसे ज़रा जाके पिक्सल लैब पे जाके थोड़ा सही करता हूँ एंड then मैं इसे यहाँ पे लाता हूँ और फिर इस पे आगे का काम करते हैं। तो वीडियो तो पता नहीं कि बहुत कम मिनट की बनी है अभी तक वीडियो, तो अब आगे देखते हैं। तो गाइज़ अब आप देख सकते हो कि मैंने थोड़ा बहुत सही कर लिया है, लेकिन अब इसके बाल नहीं आ रहे क्योंकि मेरे कैनवस के साइज़ की वजह से अब इसके बाल नहीं आ रहे। तो अब और भी ज़्यादा दिक्कत हो रही है। तो अब मैं देखता हूँ कि लोगों के लिए कितना साइज़ वगैरह क्या चाहिए। फिर मैं अभी एक बार या तो मैं इसे कर लेता हूँ या फिर मैं इसे रहने दूँगा, ऐसे ही आगे काम करते हैं वीडियो का। और अब देखते हैं, अब पता नहीं मैंने इतनी मेहनत करी है तीन चार घंटे, तो अब देखते हैं क्योंकि अब मैं इनका सिर का कपड़ों का अब साइज़ में अपने हिसाब से कर सकता हूँ, अब मेरे पास ये पावर है। तो अब देखते हैं आगे क्या करना है। तो गाइस आज हम यहाँ तक ही बना रहे हैं और हम आगे कल बनाएंगे क्योंकि मैं थक चुका हूँ और बनाते बनाते, तो अब कल बनाते हैं। तो जब तक के लिए पीस आउट।